हेलो, मेरा नाम Ganesh Yadav है और मेरे चैनल का नाम gtv है। तो आइए आज आप सभी को मैं रामायण के एपिसोड 26 से क्या क्या सीख सकते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो नंबर एक पे हमें यही सीखना चाहिए कि हमें महाराज भरत जैसे धर्म पे सत्य पे चलने के लिए हमें भगवान की वचन अथवा उनकी पादुकाओं को ही साक्षी मान के हम चल सकते हैं। अर्थात हमें यही बुझना चाहिए, यदि हम धर्म पे सत्य पे चलेंगे तो हमें भगवान के वचनों को अवश्य ध्यान देना पड़ेगा। और इसके साथ साथ हमें रामायण के एपिसोड 26 से दूसरी बात क्या सीखनी चाहिए कि यदि हमें जीवन में महान बनना है तो उसके लिए हमें महान त्याग करना पड़ेगा। जिस प्रकार महाराज भरत आ, उन्होंने महान त्याग किया तभी जाके उन्हें लोग धर्म के प्रतीक मानते थे। तो हमें भी उनसे यही सीखना चाहिए, यदि हमें महान बनना है तो उसके लिए हमें महान त्याग करना पड़ेगा। जिस प्रकार हम जब दुकान पे जाते हैं तो कुछ सामान किनने के लिए हमें उस समय दुकान पे हमें कुछ मोल उस मोल चुकाना पड़ता है। इसी प्रकार यदि हम महान बनना चाहेंगे तो उस महानता के लिए हमें कुछ मोल चुकाना पड़ेगा। और इसके साथ साथ हमें रामायण के एपिसोड 26 से ये तीसरी बात क्या सीखने चाहिए कि यदि हम जीवन में गलती करते हैं तो उसका हमें सज़ा भोगना पड़ेगा। जिस प्रकार माता कैकेयी ने जब एक गलती की तो उसके सज़ा से उन्हें जीवन भर उसका सज़ा भोगना पड़ा। तो हमें भी उनसे यही सीखना चाहिए, यदि हम गलती करते हैं तो उसके सज़ा हमें भोगना भोगना पड़ेगा, या अच्छा कर्म हो या बुरा कर्म हो। और इसके साथ साथ हमें रामायण के एपिसोड 26 से ये चौथी बातें क्या सीखनी चाहिए कि हमारी जीवन में एक गलती हमें अथवा एक लालच अथवा एक बुरी आदत हमारे पूरे जीवन को बर्बाद कर सकता है। जिस प्रकार माता कैकेयी को आ, उनकी एक कारण अथवा उनके एक गलती ने पूरे जीवन उन्हें पछताना पड़ा, तो उससे हमें यही सीखना चाहिए कि हमें ऐसे कर्म करें कि बाद में जाके जिससे पछताना ना पड़े। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। सीताराम।